और ये मेरी दीदी का ससराल भी है यानि रोसनी दीदी का और उनका गर्टी कहाँ पर है तो इतनी मेनद मुसक्रवियत बाद फैरली पहुच गया हूँ अपने प्रियुखाला हूँ श्पिटल में तो आप सब की याने पहले इस रास्ते से जुड़ी होगी बस दोस दोस्तों ऑप लगा सकते हो पहले यह रास्ते ना दोस्तों इतने किलियर होते दें व्यंकि इन पर ही लोग चलते दें और अभी दोस भरोली गाउं में आपको यह कुछ पुरानी जीचीज़ें देखने को म हमारे छेदर मेंने जो सबसे ज़्यादा खाली हो रहे हैं गाउं उनमें से दोस्तों ये के गाउं भी है और पिछली वीडियो में काफे सारे कमेंट थे कि रोड का क्या हाल है मलवा साफ हुआ नहीं हुआ बागया भी यहां पे थोड़ा सा रुके हुए है क्योंकि नीचे के वीडियो में आपको खाताना कि बारी सो सकती है यह देखो वही दोस्तों कल रात भर बारी सो दी और अभी सुभे से बारी सो दी थोड़ी देर अपी रुक रखी है थोड़ा इदर से मौसम अब खुल रहा है भागी अभी टाइम हो गया ठीक नो बजेगा आगी दोस्तों बहुत ज़्यादा खराब हो चुकिया कल रात को ना दोस्तों बिल्कुल एक गंटे की नीन कर करके सो जाओं ऐसी की दवाई खारा था पचीना हो रहा था पर कोई फरक नहीं पड़ रहा था सरदर जितना ज़्यादा हो रहा है कि क्या ही बदा हो बागी बड़ी आसा रैड मैं इसलिए दोस्तों मैं कोई रिस्क नहीं ले रहा हूं मतलब मैं सिधा जा रहा हूं आज होगा जो होगा बारिस आईगी जो भी होगा आज के दिन होगा बटकर दवाई मिल जाए जल्दी ठीक हो जाओंगा नहीं तो फिर कल का कोई वरोसा नहीं है क्या पता कल फिर से ब व्लॉग में देव बूमी उत्राखंड के इन खूपसुरत पहाड़ों से और मेरे प्यारे से गाउं एर उली से जहां से मैं आपके लिए प्यारे सी वीडियो बना रहा हूं अपने सामने दीवा पर्वत और दीवा परवत की तरफ देखो वही दोस्तों कितने भैनेक से बादल लगे में बिलकुल काले बादल और कितना खतना कोरा लगा हूइए तो बारिस के आने के पुल-फूल चांस बन रखेंगे बागी अभी दोस्तों आपको एक खतरनाक सी ची इसलिए मेरे साथ है दोस्तो पापजी और मेरे साथ है और पापा जी जाना है तो पापा जी का थोड़ा सा काम पच्पन में जाते दे तब जाता था हमां पापा जी के साथ तो अब हो एक तो बन रही है यह कुछ क्छाम को नहीं अभी तो इस फे बैदली चलना joints नहीं चल सकती वेकिर फोगिर यूदिन ही मलवा है क्ल़ू ह caf हो चीज Gespr मीं पुरानी सिसा आज टाजा हो रही है हमारी कि एसे जाया करते दैं उस टिर्च टूम क्योंकि बहुत टाइम बात पापजी के साथ साफर तो पापजी वारिश भी आने लग यह है और आरब को देखो तुम आरब बोल रहा है बलाद मुझे गाड़ी चलानी आरब गाड़ी चलानी है अब यह वाय एक आरब हमारे गाओं में एक अरब तलिया लिए दोरे खतर नाक है भाल कि बारिश भी लगी हुई है पर बोल रहा है मेरे को बाइग में गुमाओ और अब बारिश में घुम हुआ है चलानी जल्दी बाइब और किसमा दोस्तों हमारी ऐसी खराब बारिश आने लग गई है, और पिछली वीडियो में काभे सारे कमेंट थे, की रोड का क्या हाल है, मलवा साथ हुआ नहीं हुआ, आपको बता देता हूं, की, अभी, बिल्कूल भीमे मलवा साथ नहीं है, मलवा साथ है, बर आप गाड़ी नहीं ला सकते है, क्योंकि बड़े-बड़े प्त चंदुली गाओं के सामने यह आपको हमारे आगे ठीक चंदुली गाओं दिख रहोगा और फरस्व हम यहां तक ठीक बाइक लेके आगे थे फिर आतिताइम ना बड़ी हालत खराब हुई इस रोड पे जब उसको आतिताइम लाए क्योंकि यह बड़े बड़े पत्थर जो है करने पड़ेगी ठीक अपने बिरोखाल के लिए या तो पहिंटा के रास्ते जाना पड़ेगा वांट यह दिक्क्त है कि अगर पहिंटा के रास्ते जाए तो इस टाइम गाडवी नहीं मिलेगी 11-4 हो गया है और आब वहां से गाडवी मिलना इंपॉसिबल सा हो जाता है ब बड़ी हालत कराब होगी पर टेस्ट क्या ही कर सकते हैं जाना तो पड़ेगा दोस्तों ना नीची के लिए बिल्कुल उत्रा ही नहीं जा रहा पैर इतने भैनक दर्द हो रहे हैं यहां रोड से और ठीक यहां नीचे पुल तक और पुल से यहां तक पहले धलान पर उत्रे फिर थोड़ी से चड़ाई तो फैनली करी लिए आनत खराब हो गई वहांकि थो तो ठीक है चड़ाय पर चला जा रहा है और अभी पहुच गहने के पंदेरे में और यह रहा दो सब्धिक तालंड का पंदेर ठीक इस वाली जगा में तो काफी सारी यादे वी दोस्तों इस वाली जगा से हमारी आफ सब की भी आफ सब भी कई लोग इस रास्ते से तो पानी को पीता हूं फिर निकलता हूं और जल्दी बारा बज़ने ऑर जैसी एक बजएंगे भाक्ट्रों को हो जाएगा लंच ब्रेक तो इसलिए जल्दी निकलता है बागी इस रास्ते में चलते-चलते हम पहुश्चने ट्रीक बारोली के सामने और। यह है द्टो विरोखाल वाला भरोली। यह तली बरोली, stylish reviewed. सबस्सक्वाराlast इसलुए न एफिसी पूल यह तर आकर अब है दुछे विए द्टो देने मिलानी दसारफ़ाला सबीर। उसलीोर के यह हुच है। घ्रोट चात रिया तो यह यह भाई दोस्तों ठीक मेरे सामने तली पॉरोली और यह जो ऐए दोस्तों आप यह वाला देख रहे हो न तो यह मली पॉरोली और शीके रास्ते हम जाने वाले हैं और इस गाहों के कंडिशन भी भी है इन प्रस्तर ब मंगे उस्कार लोग बहुत ज़्यादा हो रहें है और पास-दाश साल के अंदर उस सो फिस बहुत जादा हो रह रहा है उन रातों से दोस्तों आप लगा सकते हो पहले यह रास्ते न दोस्तों इतने दोस्तु कुछ एसी हो रही है पहले जाते थे दोस्तों इस वाले राश्टे पर आप जाना पड़ता है od जुद दोस्तों इस वाले गाउऊं के कोई आहीं डिखेता आपको नहीं दिखेगा दोस्तों दो-चार लोग है जिनके चकर में गाउँ चल रहा है और कुछ आजकल नेपली भाई लोग आ रहे है तो इनके चकर में यहाँ थोड़ी सी बीड़ बाड़ यह मेरी दिदिका ससुराल भी है यानि रोशनी दिदिका और उनका घर्टी कहाँ पर है और वो वीड़ो देख रही होंगी तो अपना घर भी देख लीजिए पर वो भी दोस्तों घर पे नहीं रहते हैं तो इसलिए मैं उनका घर भी दिखा रहा हूँ बागी इस गाउं के एक बिसेस्ता और बताता हूँ यहां दोस्तों अखोड इतने जादा होता है ना क्या ही बताओं देखो यहां पूरे के पूरे ना अखोड के ही अखोड के पेड़ है और सारे आपको जितने भी दिखेंगे न अखोड के पेड़ने इका दुका पेड़ दिखेंगे आपको जो की और चीजों के हैं तो इस जगांगों को भी बोला जाता है भल अखोड का गार्ड तो चलो वही दोस्तों इतनी मेनद मुसक्रवियत बाद फैरली पहुंच गया हूँ अपने प्रिखाला होस्पिटल में और यहां से पूरा होस्पिटल सुरू हो जाता है वागी एक कमरे वगेरा है सारे की सारे यहां डॉक्टर वगेरा लेता है जो कि बाहर से आता है चलो वही दोस्तों सीदह घुज गया था दोस्तों होस्पिटल में अपना चेक अब वगेरा कि रहा है पर्चे फड़ चुके है और टेस्ट वगेरे के लिए मना कर रहे है बलाभी पास दिन की दवाई खाओ उसके बाद सारी जाचे करेंगे टाइट यह भी करेंगे मलेरी सब्सक्राइब के तरह से होता है तो दोनों चीज मान सकते हो कि अब कि यह चीज अब यहां बढ़िया हो गया पहले यहां टेस्ट वगेरे नहीं हो देदे अब यहां टेस्ट वगेरे भी हो जाता है तो निकलना है बिरोखाल की तरह और को समान होगे रभी लेना है पट्टा मेरे बसकी तो नहीं है पापजी आप जितना लिजा सकते हो उतना लिजा नहीं ना मैं कुछ ने लिजा पाऊ हूँ I'm so sorry मैं मेरे बसकी तो नहीं है मैं बस ऐसे जैसे आया वैसे जाओंगा और अब यहां देगो वह दोस्तों छोटे चोटे ओले किना शुरू हो गए तो क्या तर्मियाण हो रहा है यह दोस्तों यह विरोखाल मार्केट और कुछ ऐसे हाल आजकल दोस्तों मार्केट होके तो कोई आपको देखने को नहीं मिलेगा बागी दोस्तों दुकाने जो मेन चलो वही दोस्तों जो भी रासन पानी दाना याने कड़गार पड़कर थोड़ा सा घर का जरूरी सामान वो सारा का सारे ले लिया है और मार्केट में कोई नहीं है खाली मार्केट बागी निकलते हैं जल्दी साब घर की तरफ क्योंकि अभी पूरा का पूरा 10-15 किलोमेटर और चलना है पहले उतरना है पिर चड़ना है और फिर से अब जाएंगे दोस्तों इस वाले रास्ते से यह हमें सीधा भरोली में टच करेगा पाकि यहां से देखो भए दोस्तिक आगे हमारे स्कूल है एक बढ़िया साथ जो कि है सिसुम अंदिर और इंगलिस मीडियम की प पुलपुल चांस बन रहे हैं यहां पर भी देखो एक बिल्डिंग बन चुकी है जो कि है दोस्तों सत्पाल महराज जी का आसरम और यह पी आसरम भी बन गया है बागी यह जो नीचे रोड बनी है ना इसलिए इस पे तकड़ा वाला जोर चल रहा है भी सत्पाल महराज जी कीज़े देखने को मिलेंगी या पहाड़ों में आपको बिल्कुल नहीं दिखेगा बट यहां दिखा तो काफी अच्छा लगा मैंने दोस्तों आधे गंटे का रास्ता ना गंटों का बना दिया मेरे पैर बहुत जाद दर दो रहे हैं और यहां देगो वही दोस्तों मौस बारिस करने वाला है और अभी न हमारे इंदर देव जी इतना खतनाक गरज रहे हैं क्या ही बता हूं सायद कुछ पलटनी वाले हो आज अब इंदर देव जी ने भी हमारे साथ छोड़ दिया है बारिस करना सुरू कर दिया उन्होंने तो यार थोड़ी से देर रूख बारिस देखो दोस्तों कितनी तेज आना सुरू हो चुकिए हलके हलके देखो ओने गिर रहे हैं वैसा तब होगी हालत ख्राब वह दोस्तों ये वाली चड़ाई तो पार कर लिए और मौसम बिलकुल विसाद नहीं देरा लगात तार बारिस आ रही है यानि आस्मान को दू कितना क्तना गरज रहा है